असलाम अलेकूम वेलकूम तुनोश विथेरा आज हम बना रहें सिंधी टिपीकल डिश दूद्ध च्वारे एक कप हमने च्वारे लिए इसको अच्छे तरीके से वाश करके हमें बिगो देना है ओवर नाइट के लिए अगर आपके पास ज्यादा टाइम ना हो तो दो से ती इन घंटे आप इसको भिगो के रख दें च्वारे हमारे अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके अब हम इसकी कटिंग करेंगे उपर का पार्ट और गुट्री हमें निकाल देनी है इस तरह से हम च्वारे की कटिंग करेंगे एक च्वारे के हमने चार पीस किए अगर आप चाहें तो दो पीस भी कर सकते हैं च्वारे की कटिंग कर ली हमने एक लीटर पानी हमने एक लीटर पानी हमने एट किया है अब हम इसमें छोहारे हैट करेंगे मीडिय मीड पेन को पकाएंगे हम आए एक का अगर चैंज होते जाएगा पानी आलमुस्ट ड्राइ हो चुक है तीन लीटर मेरे दूद लिया है विद बलाई दूद को हमें 10 मिर तक फुलांस पे पकाना है तीन से चार अदद इलाइची एट करेंगे दूद हमार अच्छे तरीकी से बॉयल हो चुका है अब हम इसमे अड़ करेंगे चीनी एक कप शुगर आप अपने टेस्ट के हसाब से एड़ कर सकते हैं मैंने एक कप इसमें एड़ किये मुस्तकिल इसको पकाते रहेंगे जैसे दूद का कलर अब जोए वो चेंज हो जाए चुआरे में इस स्टेच पर डालने से पहले नहीं डालने वरना दूद हमारा फट जाएगा मैं मासा पास बालने जाएगा लगान डालनी ग्रेचिक युए यंद नहीं इस क्यों जाएगा भूपि, तक हीुए कर दो सबस्देस चापाएगे मुए खिया, टेसरे लेगाया टेक्रूद में डालने चापाएगा पहले जाएगाए न दूद दूद के गरशद करत दूद का कलर अब चेंज हो गया, लाइट पिंक पिंक सा हो गया आदे घंटे तक हम छुआरों को पकाएंगे दूद के साथ मीडियम हीट पे चमच को हिलाते रहेंगे दूद आप देखें कितना गर्ड़ा हो चुका है हमारा इस दिश को बनाने में दो से धाई घंटे लगते हैं दूद छुआरे हमारे रेडी हो चुकी है अब हम इसका चूल आफ कर देंगे और थोड़ा सा इसमें ड्राइफूड एट करेंगे जो आपको पैसंदो आप इस रेसेपी को ठंडा भी सर्फ कर सकते हैं गरम भी सर्फ कर सकते हैं आपकी च्राइस पर डिपैंट करता है आप इसको दावत में बनाके अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें किसी भी टाइम आप इस रेसेपी को बनाके एंजॉय करें बहुत मज़ेदार एनरजी वाली रेसेप ये तो जरूर ट्रै कीजिएगा मेरे चनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें दौाओं मेद रखिएगा टेक कियर अलाफिज